प्रिय दोस्तों नमस्कार। आज के इस वीडियो में हम पढ़ेंगे E Ko ए kab padhte hai। देखिए, यदि किसी शब्द में, यदि किसी शब्द में दो अक्षरों के बीच में, यदि किसी शब्द में दो अक्षरों के बीच में ई हो, देखिए यदि किसी शब्द में दो अक्षरों के बीच में, फिर से यदि किसी शब्द में दो अक्षरों के बीच में ई हो तो इस वाले ई का उच्चारण ए होगा। उदाहरण के लिए एक बार इस नियम को फिर से रिपीट करते हैं। यदि किसी शब्द में दो अक्षरों के बीच में ई हो तो इस वाले ई का उच्चारण ए होगा। जैसे कि आपके सामने है रेड, ये कोई शब्द है और हमने कहा यदि किसी शब्द में दो अक्षरों के बीच में तो पहला अक्षर ये वाला है और दूसरा अक्षर ये वाला है। देखिए, यदि किसी शब्द में दो अक्षरों के बीच में ई हो, ई हो तो वहाँ पर इस वाले ई का उच्चारण ए होगा। अब जब इस ई का उच्चारण ए होगा तो हमें पता है आर को हमें र पढ़ना है, डी को हमें ड पढ़ना है। र में ए की मात्रा लगेगी तो ये हो जाएगा रे, और डो को हम डो ही लिखेंगे तो हम इसे पढ़ेंगे रेड। आपको यह समझ आ चुका होगा। अब इसकी परिभाषा पर चलते हैं। देखिए, यदि किसी शब्द में दो अक्षरों के बीच में ई हो तो E Ko ए पढ़ते हैं, E Ko ए पढ़ते हैं। जैसे देखिए, ये कोई शब्द है तो हम इसे आर को पहला अक्षर मानेंगे, डी को दूसरा अक्षर मानेंगे, इनके बीच में ई है और इस ई का उच्चारण हमें ए करना है।
हमें पता है आर को रो पढ़ना है और रो में ए की मात्रा लगेगी तो वो रे हो जाएगा। डी को हमें डो पढ़ना है तो ये हो जाएगा रेड। ठीक उसी प्रकार बी को हमें ब पढ़ना है और दो शब्दों नहीं सॉरी दो अक्षरों के बीच में ई है तो ई का उच्चारण ए करना है तो बी को ब पढ़ेंगे। अगर बी में ई ई है, इस ई का उच्चारण ए होगा तो बी को ब पढ़ेंगे, ब में ए की मात्रा लगेगी तो वो होगा बी, और डी को हम डो पढ़ेंगे तो होगा बैड। इस वीडियो में इतना ही। Thank you, have a nice day.